Never stop learning because life never stops teaching Hello everyone, welcome back to Preeti's life journey में So, friends, if you do two work, life will be easy and many new things we will get to learn And those two things that I have started in my life, have improved me in my life So, that is my life's easy secret that keep away negative thoughts and keep away negative people People who stop learning and learn something in your life or your peace of mind hurt you They say, what are you learning? What are you using? So, those who hurt your inner peace, keep away those negative people So, life will be easy. Anyways, today's topic is classic photography. Actually, before I made a video about tips and tricks of self photography It was good and positive responses So, I thought, why not today is a classical photography trick and trick? Now, I'm happy to learn something about the internet I always have used to learn a lot from my own You can learn a lot of it If I'm interested in my own learning, I must learn something new to learn something new to learn. तो चलिए आज वही अपने experience आपके साथ शेर करने जा रही हूं ज़रूर आप भी इसमें से बहुत कुछ सीखेंगे और अगर आपको यह अच्छा लगे चैनल तो subscribe कर दीजेगा, like कर दीजेगा और share कर दीजेगा और बने रही हैगा, एंड तक यह वीडियो में क्योंकि कुछ एप भी मैं आपको बताऊंगी कि मैं उसमें editing कैसे कर रही हूं और कुछ नया आज सीखती है, so चलिए स्टार्ट करते हैं अब दोस्तों classic pictures click करने के लिए सबसे पहले मैं यूज करूँगी इस mirror का और इस mirror के साथ कुछ pictures क्लिक करूँगी अब यह picture click करने के बाद इसमें vintage look दिया है जिसके लिए मैंने app use किया है Snapseed जिसके बारे में मैं अपने last video में भी आपको बताया था अब इस छोटे mirror का इस्तेमाल करूँगी मैं फिर से कुछ और classic pictures click करने के लिए तो देखिए आप कैसे लगए तो दोस्तों इस तरह से घर पे पड़ी हुई काफी सारी चीज़ों का use करके जहां tricks use करके आप अपनी photos कीच सकते हैं क्लिक कर सकते हैं अच्छी सी और फिर अपने इंस्टा और Facebook के लिए इनको upload कर सकते हैं आपको काफे सारे compliment मिलेंगे अब यह मैंने lamp यूज़ किया और इसका wall पे जो effect है light का उसका मैं यूज़ करूँगी next classic picture के लिए so you can see this beautiful pictures जिसका light का effect बहुत ही खुबसूरत है आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये effects कैसे लगे और ये tricks कैसे लगी और ये app ज़रूर डाउनलोड करना आप और उसमें try करना अपने pictures को और classic बनाने के लिए अब यहां पे मैंने लॉबान जलाया है थोड़ा सा दूवी वाला effect देना है classic सा pictures को सोड़ देखिए आप ये pictures कैसी आती है इस दूवी के साथ सो देखिए आप same मैंने snap seat में ही इसको अब दोस्तों ये बहुत ही special effect है हिलती जुलती सी photo और उसके आगे दुआ भी निकल रहा है एक special app है इसके बारे में next बताऊंगी मैं अब यहां पे दोस्तों हम करेंगे trick use in earrings के साथ और खुबसूरत से picture क्लिक करेंगे किसी को भी पता ही नहीं चलेगा कि आपने earrings के साथ इतने खुबसूरत से effects दिये और pictures में सारे earrings को use करके आपने क्लिक की हैं और इसको editing करके आप बहुत ही खुबसूरत picture बना सकते हैं अपने social media पे डालने के लिए Instagram के लिए Facebook के लिए जहां भी आप post करना चाहते हैं अब यहां पर मैं इस खुबसूरत से डुपटे को use करूंगी नेक्स पिक्स के लिए तो चलिए देखे कैसे आती है यह pictures so I hope so बहुत ही अच्छा लग रहा है यह effect भी अब यह curtain जिसको मैं use करूंगी next background के लिए तो background में यह बिल्कुल curtain है और बहुत ही खुबसूरत सा effect आया so दोस्तों अमीद करती हूं आज कर यह video आपको बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आया है so like कर जीज़ेगा और अपनी self photography ideas use कीज़े अपने घर पे अपने घर इस lockdown में और मुझे tag कर सकते हैं मेरे Instagram पे so I will show to other people also और अगर आप इस picture को देख करके आप चाहते हैं कि इस तरह के effects मैंने कैसे बनाए कौन ता app यूज किया उसको कैसे यूज करना है क्या है so उसके बारे में आप मुझे comment कीजिए so मैं आपको इसके बारे में भी सारा explain करूंगी it's very nice बहुत अच्छा effect है यह और मुझे अच्छा लगा तो मैंने इस app को use किया so चलिए मिलते हैं next video में until the next video guys be confident and be stylish thank you so much bye bye